हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? आई होप, uh, पढ़ाई स्टार्ट कर दी होगी आपने और, uh, जो भी है आईएलजीएल या जो भी कंपनी लॉ है, फर्स्ट या सेकंड ग्रुप, बोथ ग्रुप के हिसाब से आपने पढ़ाई स्टार्ट कर दी होगी। अब काफ़ी लोग, uh, एक ही सवाल कर रहे हैं कि drafting कैसे करें, drafting कैसे करें, drafting कैसे करें। तो ये सुन सुन के अब थोड़ा मैं, आ, क्या बोलूँ, परेशान हो गया हूँ। आ, तो मैंने अभी काफ़ी टाइम दे के आपको, आपके लिए कुछ बनाया है कि एग्ज़ाम टाइम पे अब आप क्या पढ़ सकते हो। मुझे ऐसे लोगों का प्रॉब्लम, मतलब टेंशन हो रहा है कि जिन्होंने अभी तक पढ़ा ही नहीं है, जिनको हवा ही नहीं है कि, अ, drafting आ रही है, drafting क्या होता है, और, अ, अपनी दुनिया में वो, तो उनके लिए मुझे बुरा लग रहा है कि अगर वो बिना drafting कुछ भी देखे गए या सरप्राइज हो जाएंगे, पूरा अटेम्प्ट गया उनका। तो इसलिए मेरी इच्छा हुई कि यार चलो ऐसे लोग जो ब्लाइंडली जा रहे हैं ऐसे लोग न जाएं, बहुत ख़राब लगता है, छः महीने की पूरी मेहनत आपकी वेस्ट हो जाएगी। इसीलिए मैंने अभी कुछ ट्वेंटी पेजेस की drafting आपके लिए बनाई है जो मेरे हिसाब से इंपॉर्टेंट है। ऐसा नहीं कि इतनी ही है, drafting बहुत बहुत ज़्यादा है, रेजोल्यूशंस बहुत ज़्यादा हैं, मिनट्स और बहुत हर चीज़ बहुत ज़्यादा है, बोर्ड रेजोल्यूशंस बहुत सारे हैं, ऑर्डिनरी रेजोल्यूशंस बहुत ज़्यादा हैं, स्पेशल रेजोल्यूशंस बहुत ज़्यादा हैं, तो वो तो मैं कवर ही नहीं कर सकता। और ये drafting में रेजोल्यूशन ज़्यादा नहीं है क्योंकि मोर देन हंड्रेड रेजोल्यूशंस है, सारे मिला के मोर देन हंड्रेड रेजोल्यूशंस है, तो मैं वो कवर नहीं कर सकता। और अब मैं दे भी दूं तो आप कवर नहीं कर पाओगे और कुछ भी याद नहीं आएगा। तो बैलेंस मैंने करने की कोशिश की है कि टेंशन भी ना आए, क्योंकि टाइम बहुत कम है आपके पास। जैसे मैंने अपने प्रीवियस वीडियो में आपको बताया कि आपके पास हार्डली drafting के लिए फाइव टू सिक्स आवर्स ही हैं या एट आवर्स हैं, चलो एट आवर्स से ज़्यादा आप drafting को दे ही नहीं सकते। और drafting अगर आपने थ्री टू फोर टाइम्स रीड नहीं किया तो आपको कुछ भी याद नहीं आएगा। एक दो रीड से भी कुछ नहीं होने वाला, फॉर्मेट्स हैं, चीज़ें याद नहीं आती हैं। तो जब तक आप उसको चार पांच बार ना पढ़ो या एक आध बार उसको लिख के ना देखो कुछ कुछ स्पेसिफिक drafting को, तो आपको रिकॉल नहीं होगा। और अगर आपने अभी तक पढ़ा ही नहीं है तो अचानक से होगा भी नहीं जब तक आप उसको बहुत ज़्यादा टाइम ना दो। ठीक है, तो कोशिश की है मैंने थोड़ी सी ट्वेंटी, अ, ट्वेंटी पेजेस आपको मैं दे रहा हूँ, इस, अ, वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। पर प्लीज़ मुझे बार बार अब ये मत पूछना सर ये इनफ है क्या, ये इनफ है। ये इनफ नहीं है, ये इनफ नहीं है। और पूरा वीडियो देखा करो। पिछले वीडियो में भी लोगों ने काफ़ी, एक वीडियो में मैंने पूरा बताया था, क्वेश्चन पेपर वाला जो वीडियो मैंने डाला था उसमें काफ़ी लोगों को मैंने बोला भी था कि मैं दो दिन में आंसर दूंगा, पर पंद्रह मिनट से ही मुझे, अ, मैसेज आना चालू हो गया, सर आंसर्स दो, सर आंसर्स दो। जब मैं वीडियो में साफ बोल रहा हूँ कि मैं दो दिन के बाद आंसर्स दूंगा, तो आप आंसर्स क्यों मांग रहे हो? तो मुझे समझ में नहीं आता, लोग वीडियो देखते ही नहीं है या क्या करते हैं, कुछ मुझे रिएक्शन समझ में नहीं आता।
तो अभी मैं क्लियर क्लियर बोल रहा हूँ कि ये drafting सिर्फ एग्जाम के लिए है और उन लोगों के लिए जिन्होंने कुछ भी नहीं पढ़ा। ये कहीं से कहीं तक भी सफिशिएंट नहीं है। ये ऐसे लोगों के लिए जो जिन्होंने कुछ देखा ही नहीं है, जिन्होंने कुछ भी नहीं पढ़ा। तो एटलीस्ट एक मिनिमम मैं मेरे हिसाब से दे रहा हूँ, मेरे हिसाब से मिनिमम ये सारी चीज़ें आप एटलीस्ट देख के जाओ और इसमें से कुछ आता है तो आपको हेल्प हो जाएगी। पर ऐसा नहीं कि इसमें से ही आएगा, क्या आएगा किसी को नहीं पता। कोई टीचर अगर बताए भी तो उसको इग्नोर करो, क्योंकि उसको खुद ही नहीं पता कि वो क्या बोल रहा है, वो क्या प्रेडिक्ट कर रहा है, बरोबर। तो कुछ किसी को पता नहीं है। नया नया drafting अभी चालू हुआ है, जो प्रोफेशनल लेवल पे आता था या बहुत ही पहले ओल्ड में आता था वो अब चालू हुआ है, जो कि अभी इतने सात आठ अटेम्प्ट से नहीं आया। जो न्यू 2013 सिलेबस है उसमें अब नया नया आ रहा है और एकाध एकाध हल्का बीच में आया भी था, बट प्रॉपर अभी 16 मार्क 20 मार्क तक का जो वेटेज है वो पहली बार आया था पिछले अटेम्प्ट में, और इसीलिए मुझे लगता है कि अब आना चालू हो गया है और आएगा अभी, ठीक है। वंस फॉर अ वाइल अभी आएगा। और न्यू में तो आ ही रहा है, न्यू कंपनी लॉ का एग्जीक्यूटिव का जो न्यू सिलेबस है उसमें भी मैंने देखा नहीं है, कल पेपर था उसका, आज पेपर था सॉरी, तो मैंने अभी तक देखा नहीं है। तो drafting का क्या वेटेज है न्यू में वो मैं बाद में एनालाइज करूंगा, अभी मैं Old Syllabus से ही फोकस कर रहा हूँ, ठीक है। तो 20 पेज की drafting है, इतना तो भी देख के जाओ, कुछ ना कुछ हेल्प हो जाएगी। और drafting drafting अब पूछना बंद कर दो, वीडियो अब मैं और कुछ बना नहीं पाऊंगा, मेरे पास उतना टाइम नहीं है। क्वेरीज में ही काफ़ी टाइम मैं दे रहा हूँ, काफ़ी लोग मुझसे क्वेरी पूछ रहे हैं, तो वहीं मैं टाइम डिवोट करना ज़्यादा बेटर समझता हूँ। रिकॉर्डिंग अब कुछ ज़्यादा मैं कर नहीं पाऊंगा, ठीक है। वॉइस मैसेज से ही मैं जो भी है आपको गाइड कर सकता हूँ। स्पेसिफिक डाउट्स आप मुझे व्हाट्सएप पे वॉइस मैसेज पे आप पूछ सकते हो, ठीक है। मेरा नंबर भी मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रहा हूँ, आप वो मेरा Whatsapp Number है, आप उस पर पूछ सकते हैं। बस स्पेसिफिक डाउट्स पूछना ये आपसे रिक्वेस्ट है, ठीक है। तो मैं हेल्प कर पाऊंगा कि एडहॉक बहुत सारे लोग रिक्वेस्ट भेजते हैं तो, और क्लियर कट अगर मुझे लगता है कि ये मैं नहीं कर पाऊंगा तो मैं इग्नोर करता हूँ, कि मैं उसको नो भेजूंगा तो और गुस्सा हो जाता है। स्टूडेंट्स की ये भी बहुत बड़ी प्रॉब्लम है कि उनको समझ भी नहीं आता कि वो क्या पूछ रहे हैं, और अगर मैं कुछ निगेटिव रिएक्ट करूं तो फिर वो चिढ़ भी जाते हैं। अरे भाई आप क्या पूछ रहे हो, आप पहले देखो तो सही। जैसे आप बार बार drafting drafting कर रहे हो, अगर आपको पता चल जाए कि drafting क्या है और उसके बाद आप अपने आप पे हंसोगे कि मैं सर से क्या पूछ रहा था। drafting क्या है आपको अभी तक आइडिया भी नहीं है, फाइनल में आ जाओगे तो पता चल ही जाएगा, ठीक है। तो मेरे तरफ से मैंने 20 पेजेस अभी बैठ के बनाए हैं और मुझे लगता है इतना मिनिमम हर बच्चे को देख के जाना चाहिए, तो थोड़ा वो सेफ हो जाएगा और आया तो वो लिखते आ जाना चाहिए। 6 आवर्स आप उसको दो, 6 आवर्स में आप उसको देखो। जो मेरे लेक्चर बायर्स हैं, जो मेरे बुक बायर्स हैं, उनके इसमें ऑलरेडी drafting इंक्लूडेड है और थोड़ी ज़्यादा ही है, और मैं उसमें से अब मैं और कुछ सिलेक्ट नहीं कर पा रहा, तो जो मेरे लेक्चर बायर्स हैं वो जितना है मेरे बुक में उतना पढ़ लें, और जो मेरे न लेक्चर बायर्स हैं न मेरे बुक बायर्स हैं उनके लिए मैं ये 20 पेजेस की drafting आपको दे रहा हूँ, जो सिर्फ एग्जाम ओरिएंटेड है और एग्जाम के पहले ही पढ़ने के लिए, ठीक है। तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने लिंक दे रखी है। All the best for exam, और जो भी डाउट्स हैं आप पूछ सकते हैं व्हाट्सएप पे।